हेलो दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Run, Set और travel जो है कैसे निकालेंगे। जैसे कि मान लीजिए अगर आपको ये डिग्री मालूम हो और travel का लेंथ मालूम हो तो आप बाकी का कैसे निकालेंगे, आज की वीडियो में यही जानेंगे। और जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को like करें, comment करें, share करें और चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे देखिए दोस्तों, मान लीजिए अगर आपको ये डिग्री जो है, आपको जो है ये डिग्री मालूम है, ये कितना, जैसे कि मैंने अभी इसका जो है आपको समझाने के लिए बनाया है, तो मैंने इसको निकाला तो इसका डिग्री आया twenty nine point seven nine one, ये इसका डिग्री है। और जो travel मैंने मारा है वो वन फिफ्टी एम एम है। तो मान लीजिए आपको ये डिग्री मालूम है और travel मालूम है, तो आप जो है Run कैसे निकालेंगे। देखिए अभी इसका फार्मूला है travel इंटू कॉस ये डिग्री, जैसे कि मैंने यहाँ पे नीचे लिखा भी है Run इक्वल टू ये हो गया आपका travel, travel इंटू कॉस ये वाला डिग्री। तो अभी देखते हैं कैलकुलेटर में, जैसे कि travel मान लीजिए वन फिफ्टी है, ये हो गया travel into cos two nine point seven nine one, ये है two nine point seven nine one. अभी इसको इक्वल करेंगे तो ये देखिए one three zero point one seven six five ऐसा कुछ आया है, जो कि मैंने इसको मेजरिंग किया है स्केल से, तो ये वन थर्टी वन आ रहा है। तो ये एक फार्मूला आप याद कर लीजिए, अगर travel और ये डिग्री दिया है तो आपको Run कैसे निकालेंगे, तो उसमें करना क्या है, आपको travel इंटू कॉस ये वाला डिग्री मारना है कैलकुलेटर में, तो आपका ये जो है Run निकल जाएगा। उसके बाद दूसरा, जैसे मान लीजिए आपको Set, Set मालूम करना है और आपको जो है travel मालूम है और यही डिग्री सेम मालूम है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, देखिए उसके लिए आपको करना है travel, travel कितना था इसमें वन फिफ्टी था, travel इंटू, अभी यहाँ पे साइन यूज़ करना है, travel इंटू साइन जो आपका डिग्री है ये तीस डिग्री हो, चालीस डिग्री हो, पैंतालीस डिग्री हो, या जितना भी डिग्री हो वो आप मारेंगे। और ध्यान रहे कि ये समकोण त्रिभुज में ही सब सारे फार्मूला काम करेंगे। तो travel into sine two nine point seven nine one, अब इक्वल करेंगे तो आपका देखिए seven four point five two five ऐसा कुछ आया है, और जहाँ तक कि मैंने मेजरिंग करके लिखा है यहाँ पे सेवेंटी फाइव एम का ये है लगभग। और यहाँ पे देखिए ये मतलब एकदम पॉइंट में फ़र्क आएगा बस, नहीं तो आप शायद मेजरिंग करने में पॉइंट में फ़र्क आ सकता है। तो travel इंटू साइन ये करेंगे तो आपका ये Set मिलेगा, और travel इंटू कॉस ये डिग्री करेंगे तो आपको ये Run मिलेगा। तो ये है दोस्तों। उसके बाद मान लीजिए आपको डिग्री निकालना हो, इससे कि आपका तीनों तो निकल गया, अभी travel आपको मालूम था, आपने travel और इस डिग्री से जो है Run भी निकाल लिया और travel और इस डिग्री से जो है Set भी निकाल लिया। अभी आपको जो है कंफर्म करना है कि ये डिग्री कितना है। तो जैसा कि मैं बता दूं, त्रिभुज के तीनों भुजाओं का योग जो है 180 डिग्री होता है। जैसे कि मान लीजिए ये समकोण त्रिभुज है तो ये जो है 90 डिग्री रहेगा ही। उसके बाद आपने ये डिग्री आपको दिया है 29.79, तो आप इसको प्लस इसको ज्वाइन प्लस करेंगे, ऐड करेंगे, उसके बाद जो है 180 में माइनस करेंगे, जो बचेगा वो आपका ये डिग्री आएगा। उसके बाद अगर आपको नहीं आता है वो करने तो सिंपल सा एक है फार्मूला और, जो कि आपको Set और Run से डिग्री निकाल सकते हैं दोनों का। जैसे देखिए यहाँ पे मैंने लिया है run 131 डिवाइड बाई ये Set 75, उसके बाद शिफ्ट 10 करेंगे तो डिग्री निकलेगा। देखिए तो यहाँ पे देखिए मैं करता हूँ 131, 131 डिवाइड बाई 75 इक्वल, उसके बाद शिफ्ट 10। अभी देखिए यहाँ पे आया है 60.208 ऐसा कुछ डिग्री आ गया। तो ये डिग्री जो है यहाँ का है। तो यहाँ पे मैंने जो है लिखा है 60.208, तो जैसा कि देखिए यहाँ पे 60.208 आ गया। यानी कि आप Run डिवाइड बाई Set करेंगे, उसके बाद शिफ्ट 10 करेंगे तो आपको ये डिग्री मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आपको ये डिग्री निकालना है तो सबसे पहले आपको लेना पड़ेगा Set, फिर डिवाइड करना पड़ेगा 131 से। तो जैसे देखिए Set हो गया 75 डिवाइड बाई Run 131, इसको इक्वल करेंगे, उसके बाद शिफ्ट और 10 करेंगे, फिर इक्वल करेंगे तो ये two nine twenty nine point seven nine one यहाँ का डिग्री आ गया। यहाँ पे जैसे कि देखिए मैंने लिखा है 29.791, तो ये डिग्री यहाँ का आ गया और ये जो है यहाँ का मैंने बताया है। अगर पहले आप Set डिवाइड बाई Run करेंगे तो ये डिग्री आपको ये वाला मिलेगा, उस और उसके बाद पहले आप अगर Run करेंगे, Run डिवाइड बाई Set, तो आपको ये डिग्री मिलेगा। तो इस तरह से दोस्तों Run, Set और travel जो है निकाला जाता है और एक पाइथागोरस के प्रमेय से भी निकाला जाता है। अगला वीडियो मैं उसके ऊपर बना दूंगा चाहिए तो। और ये उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें, comment करें, share करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।